हेलो स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में हम चैप्टर 13 सिमेट्री एक्सरसाइज 13.1 से क्वेश्चन नंबर 4 सॉल्व करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर 4 देखिए, copy the following on a square paper. A square paper is what you would have used in your arithmetic notebook in earlier classes, then complete them such that the dotted line is the line of symmetry. देखिए यहाँ पर हमें ये फिगर्स दिए गए हैं, कहा गया है कि इन्हें स्क्वायर पेपर पर कॉपी कीजिए। स्क्वायर पेपर हम अर्लियर क्लासेस में यूज़ कर चुके हैं। स्क्वायर पेपर यानी ग्राफ पेपर की यहाँ बात की गई है। तो इन फिगर्स को ग्राफ पेपर में कॉपी करना है। आगे लिखा है then complete them such that the dotted line is the line of symmetry, और कहा गया है कि इन फिगर्स को कंप्लीट कीजिए और इस तरह से कंप्लीट करना है कि ये जो डॉटेड लाइन है ये लाइन ऑफ सिमेट्री हो। तो सबसे पहले तो हम इन फिगर्स को ग्राफ पेपर पर कॉपी कर लेंगे। तो देखिए स्क्वायर पेपर पर हमने इन फिगर्स को कॉपी कर लिया है। अब हमें इन फिगर्स को कंप्लीट करना है और ये जो डॉटेड लाइन है ये लाइन ऑफ सिमेट्री है, ठीक है। अब देखिए लाइन ऑफ सिमेट्री क्या होती है, एक ऐसी लाइन जो एक फिगर को टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करे लाइन ऑफ सिमेट्री कहलाती है, ठीक है। तो अब देखिए इस लाइन ऑफ सिमेट्री के राइट साइड पे जो ये फिगर बना हुआ है सेम ये ऐसा ही फिगर जो है हमें इस लाइन ऑफ सिमेट्री के यहाँ लेफ्ट साइड पर बनाना है। तो देखिए सबसे पहले इस पॉइंट को देखिए, ये पॉइंट लाइन ऑफ सिमेट्री से कितनी दूरी पर है, देखिए यहाँ से यहाँ तक ये 1 यूनिट और यहाँ से यहाँ तक ये 2 यूनिट्स हो गई, तो ये 2 यूनिट्स की दूरी पर है। तो अब हम लाइन ऑफ सिमेट्री के इस तरफ लेफ्ट साइड पर भी यहाँ 2 यूनिट्स पर ये पॉइंट ले लेंगे। तो देखिए यहाँ से यहाँ तक ये 1 यूनिट और यहाँ से यहाँ तक ये 2 यूनिट्स, तो यहाँ पर 2 यूनिट्स और यहाँ पॉइंट ले लिया। अब इस पॉइंट से इसे और इसको मिला देंगे, तो इस पॉइंट से मिला देंगे। सबसे पहले इसे मिला देते हैं, मिला दिया हमने। अब इस पॉइंट से इसे मिला लीजिए। तो देखिए इस पॉइंट को हमने यहाँ मिला लिया। तो देखिए सेम ऐसा ही फिगर यहाँ लेफ़्ट साइड पर भी बन गया। अब देखिए अगर इन दोनों पार्ट्स को हम एक दूसरे के ऊपर रखेंगे तो ये दोनों एक दूसरे को पूरी पूरी तरह से ढक लेंगे। तो ये क्या है, लाइन ऑफ सिमेट्री है। अब देखिए बी पार्ट में हमें ये फिगर कंप्लीट करना है। तो देखिए ये लाइन ऑफ सिमेट्री है। अब हमें इस सिमेट्री लाइन के यहाँ नीचे की तरफ जो है सेम ऐसा ही फिगर बनाना है। सबसे पहले देखिए हम ये वाली लाइन जो है यहाँ सिमेट्री लाइन के इस तरफ ड्रॉ करेंगे। तो देखिए इस पॉइंट को, ये पॉइंट सिमेट्री लाइन से कितनी दूरी पर है, देखिए यहाँ से यहाँ तक 1 यूनिट, 2 यूनिट्स, 2 यूनिट्स की दूरी पर है। तो हम यहाँ भी सिमेट्री लाइन से नीचे की तरफ 2 यूनिट्स पर एक पॉइंट ले लेंगे। तो देखिए यहाँ से यहाँ तक 1 यूनिट और ये 2 यूनिट्स, तो 2 यूनिट्स की दूरी पर हमने ये पॉइंट ले लिया। अब इस पॉइंट और इस पॉइंट को, इन दोनों को मिला लीजिए।
तो देखिए हमने इन दोनों पॉइंट्स को मिला लिया। उसके बाद देखिए यहाँ से हम राइट की तरफ चल रहे हैं, ठीक है, और कितने यूनिट्स चल रहे हैं, one unit, two unit, two units right की तरफ चल रहे हैं। तो यहाँ से भी टू यूनिट्स राइट की तरफ चलेंगे। तो देखिए ये वन यूनिट और ये टू यूनिट, यहाँ टू यूनिट्स हो रहा है तो यहाँ से टू यूनिट्स हम ये राइट की तरफ चलें, ठीक है। अब देखिए उसके बाद यहाँ से ये पॉइंट जो है कितनी यूनिट्स की दूरी पर है, वन टू, टू यूनिट्स की दूरी पर है। देखिए सिमेट्री लाइन से दूर है ये पॉइंट। तब यहाँ पर भी जो हम पॉइंट लेंगे वो सिमेट्री लाइन से दूर लेंगे, ठीक है। तो देखिए यहाँ से यहाँ तक ये पॉइंट टू यूनिट्स की दूरी पर है, तो यहाँ से भी हम इस पॉइंट को टू यूनिट्स की दूरी पर लेंगे, यहाँ नीचे की तरफ लेंगे सिमेट्री लाइन से दूर। तो वन टू, टू यूनिट यहाँ तक हो गई, ठीक है। तो यहाँ पॉइंट ले लिया। अब इन दोनों पॉइंट्स को मिला लीजिए, मिला लिया। उसके बाद देखिए यहाँ से हम राइट की तरफ टू यूनिट्स चल रहे हैं, वन टू, तो यहाँ से भी राइट साइड की तरफ टू यूनिट्स चलेंगे। देखिए वन टू, टू यूनिट्स यहाँ तक हुआ, तो राइट की तरफ हम ये टू यूनिट्स चल गए। उसके बाद देखिए यहाँ से हम टू यूनिट्स चल रहे हैं, वन टू, टू यूनिट्स चल रहे हैं और किस तरफ चल रहे हैं, सिमेट्री लाइन की तरफ आ रहे हैं। तो यहाँ से भी हम टू यूनिट्स चलेंगे और सिमेट्री लाइन की तरफ चलेंगे। तो देखिए यहाँ से यहाँ ये वन यूनिट और ये टू यूनिट, यहाँ पर टू यूनिट हुआ तो यहाँ टू यूनिट हो गए। तो अब इस पॉइंट और इस पॉइंट को मिला लीजिए, मिला लिया। अब उसके बाद देखिए ये पॉइंट जो है सिमेट्री लाइन पे इस पॉइंट से मिल रहा है, तो अब इस पॉइंट को भी हम यहाँ सिमेट्री लाइन पर ऐसे मिला लेंगे। तो देखिए सेम ऐसी फिगर सिमेट्री लाइन के यहाँ दूसरी तरफ बन चुका है। तो ये फिगर कंप्लीट हो गया है। तो देखिए सिमेट्री लाइन जो है इस पूरे फिगर को इन टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर रही है, ठीक है। अगर इन दोनों पार्ट्स को हम एक दूसरे के ऊपर रखेंगे तो दोनों एक दूसरे को पूरी पूरी तरह से ढक लेंगे। अब सी पार्ट देखिए, सी पार्ट में अब हमें इस फिगर को कंप्लीट करना है। तो देखिए ये लाइन ऑफ सिमेट्री है, तो लाइन ऑफ सिमेट्री के अब इस तरफ जो है हमें सेम ऐसा ही फिगर यहाँ बनाना है, ठीक है। तो सबसे पहले देखिए ये लाइन ऑफ सिमेट्री से ये वाली लाइन कितने यूनिट्स की दूरी पर है। तो देखिए ये लाइन ऑफ सिमेट्री है, अब ये लाइन कितनी दूरी पर है, देखिए यहाँ से यहाँ तक ये वन यूनिट, फिर सेकंड यूनिट, फिर थर्ड यूनिट, फिर ये फोर्थ यूनिट, तो यहाँ से फोर यूनिट्स की दूरी पर है। तो अब हम लाइन ऑफ सिमेट्री के इस तरफ जो है यहाँ फोर यूनिट्स की दूरी पर निशान लगा लेंगे नीचे की तरफ। तो देखिए यहाँ से यहाँ तक ये वन यूनिट, फिर टू यूनिट, फिर थ्री यूनिट और फिर फोर यूनिट, तो यहाँ तक फोर यूनिट्स बन रही है। तो यहाँ पर हम ये लाइन ड्रॉ कर लेंगे।
तो देखिए फोर यूनिट्स की दूरी पर यहाँ नीचे की तरफ ये लाइन ड्रॉ कर ली है। उसके बाद देखिए ये वाली लाइन अब देखिए ये यहाँ से यहाँ तक वन यूनिट की दूरी पर है। तो अब यहाँ पर जो है हम इस तरफ बाईं तरफ जो है यानी लेफ़्ट साइड की तरफ जो है वन यूनिट की तरफ निशान लगा लेंगे। तो यहाँ से यहाँ तक ये वन यूनिट है, तो यहाँ वन यूनिट पे हम ये लाइन खींच लेंगे। तो देखिए ये वाली लाइन सेम हमने इस तरफ खींच दी, ये वाली है, ठीक है। उसके बाद अब ये वाली लाइन देखिए, ये यहाँ से कितनी यूनिट्स की दूरी पर है, वन यूनिट्स की दूरी पर है। तो अब यहाँ से भी हम वन यूनिट की दूरी पर जो निशान लगाएंगे पर नीचे की तरफ लगाएंगे वन यूनिट की तरफ निशान। तो यहाँ से यहाँ तक ये वन यूनिट है, तो वन यूनिट की दूरी पर हमने ये लाइन खींच दी है, ठीक है। ये लाइन हो गई। उसके बाद अब ये वाली लाइन है, ये देखिए यहाँ से कितने यूनिट्स की दूरी पर है, यहाँ से यहाँ तक ये वन यूनिट, यहाँ से यहाँ तक ये टू यूनिट, टू यूनिट्स की दूरी पर है। तो अब यहाँ से लेफ्ट साइड की तरफ जो है टू यूनिट्स की दूरी पर ये लाइन ड्रॉ करेंगे। तो देखिए यहाँ से यहाँ तक वन यूनिट और यहाँ तक टू यूनिट, तो यहाँ टू यूनिट हो रही है, तो यहाँ पर टू यूनिट्स की दूरी पर हम ये लाइन ड्रॉ कर देंगे। तो देखिए यहाँ से यहाँ टू यूनिट्स की दूरी पर हमने ये लाइन ड्रॉ कर ली है। उसके बाद यहाँ से ये वन यूनिट की दूरी पर ये लाइन है, ठीक है। कितनी यूनिट की दूरी पर है, वन यूनिट की दूरी पर। तो यहाँ से अब नीचे की तरफ जो है वन यूनिट की दूरी पर हम ये लाइन ड्रॉ कर लेंगे। तो यहाँ से यहाँ तक ये वन यूनिट है, तो ये वन यूनिट की दूरी पर हमने ये लाइन ड्रॉ कर ली, ठीक है। उसके बाद अब ये वाली लाइन है, ये देखिए कितनी यूनिट्स की दूरी पर है, one two three, three units की दूरी पर है। तो अब यहाँ से लेफ़्ट की तरफ जो है थ्री यूनिट्स की दूरी पर ये लाइन ड्रॉ कर लेंगे। तो देखिए यहाँ से यहाँ तक वन यूनिट, ये टू यूनिट और ये थ्री यूनिट्स, तो यहाँ इस लाइन को ड्रॉ कर लेंगे। तो देखिए यहाँ से थ्री यूनिट्स की दूरी पर हमने ये लाइन ड्रॉ कर ली है। तो देखिए सेम ऐसा ही फिगर जो है लाइन ऑफ सिमेट्री के इस तरफ भी बन गया है। तो देखिए ये फिगर कंप्लीट हो चुकी है, ये लाइन ऑफ सिमेट्री है। ये इस कंप्लीट फिगर को इन टू पार्ट्स में डिवाइड करिए। अगर इन दोनों पार्ट्स को एक दूसरे के ऊपर रखेंगे तो दोनों एक दूसरे को पूरी पूरी तरह से ढक लेंगे। डी पार्ट देखिए, डी पार्ट में अब हमें ये फिगर दिया गया, इसे कंप्लीट करना है। ये जो डॉटेड लाइन है ये लाइन ऑफ सिमेट्री है। तो देखिए लाइन ऑफ सिमेट्री के इस तरफ ये ट्रायंगल बना है, तो हमें लाइन ऑफ सिमेट्री के इस तरफ ऐसा ही सेम ट्रायंगल बनाना है। तो कैसे बनेगा, देखिए इस पॉइंट को अगर इस पॉइंट से मिला दें तो ये ट्रायंगल बन जाएगा।
तो देखिए इस पॉइंट को हमने इस पॉइंट से मिला दिया तो सेम यही ट्रायंगल जो है लाइन ऑफ सिमेट्री के इस तरफ बन गया, ठीक है। उसके बाद देखिए अब ये एक स्क्वायर बन रहा है, ठीक है। तो अब यहाँ ये जो स्क्वायर बन रहा है इसे हमें लेफ्ट हैंड साइड के इस तरफ बनाना है, तो कैसे बनेगा, अगर हम यहाँ से यहाँ इसे ऐसे में मिला दे तो ये स्क्वायर बन जाएगा। और फिर इसे यहाँ ऊपर मिला लीजिए। तो देखिए ऐसा ही सेम स्क्वायर जो है यहाँ इस तरफ भी बन चुका है, ठीक है। तो ये फिगर कंप्लीट हो चुका है। तो देखिए ये लाइन ऑफ सिमेट्री है, ये इस फिगर को टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करिए। अगर इन दोनों पार्ट्स को एक दूसरे के ऊपर रखें तो ये दोनों एक दूसरे को पूरी पूरी तरह से कवर कर लेंगे। अब ई पार्ट देखिए, ई पार्ट में अब ये फिगर दिया गया है, इसे कंप्लीट करना है। देखिए ये लाइन ऑफ सिमेट्री है। अब लाइन ऑफ सिमेट्री के इस तरफ जो ये फिगर बन रहा है सेम ऐसे ही फिगर हमें लाइन ऑफ सिमेट्री के दूसरी तरफ पे बनाना है। तो चलिए बनाते हैं। सबसे पहले ये वाला पॉइंट देखिए, ये पॉइंट इस लाइन ऑफ सिमेट्री से कितनी यूनिट्स की दूरी पर है। देखिए यहाँ से यहाँ तक वन यूनिट और फिर टू यूनिट्स, टू यूनिट्स की दूरी पर है ये पॉइंट। तो हम लाइन ऑफ सिमेट्री के उस तरफ भी टू यूनिट्स की दूरी पर ये पॉइंट ले लेंगे। तो देखिए यहाँ से यहाँ तक वन यूनिट, ठीक है, और यहाँ से यहाँ तक टू यूनिट्स। तो यहाँ पर हम पॉइंट ले लेंगे, इसी पॉइंट की सीध में लेना है ये पॉइंट। तो यहाँ पर टू यूनिट्स की दूरी पर हम ये पॉइंट ले लेंगे। तो ये पॉइंट ले लिया। अब इस पॉइंट को जो है हम यहाँ इस पॉइंट से मिला लेंगे। तो देखिए मिला दिया। तो देखिए जो ये वाली लाइन है सेम ऐसी ही लाइन जो है लाइन ऑफ सिमेट्री के उस तरफ ये ड्रॉ हो चुकी है, ठीक है। अब आप इस पॉइंट पर आ जाइए। अब ये पॉइंट देखिए लाइन ऑफ सिमेट्री से कितनी दूरी पर है। देखिए यहाँ से यहाँ तक वन यूनिट, फिर ये टू यूनिट, ये थ्री यूनिट और ये फोर यूनिट, फोर यूनिट्स की दूरी पर है। तो इसी पॉइंट की सीध में ये लाइन ऑफ सिमेट्री की दूसरी तरफ जो है फोर यूनिट्स की दूरी पर हम पॉइंट ले लेंगे। तो देखिए यहाँ से यहाँ तक वन यूनिट, फिर ये टू यूनिट, थ्री यूनिट और फोर यूनिट। तो फोर यूनिट्स की दूरी पर हम यहाँ पर ये पॉइंट ले रहे हैं इसी पॉइंट की सीध में, ठीक है। अब इस पॉइंट को इस पॉइंट से मिला दीजिए। तो देखिए इस पॉइंट को हमने इस पॉइंट से मिला दिया, तो सेम यही लाइन जो है इस लाइन ऑफ सिमेट्री के दूसरी तरफ यहाँ ड्रॉ हो चुकी है, ठीक है। अब इस पॉइंट पर आ जाइए। अब देखिए ये पॉइंट लाइन ऑफ सिमेट्री से कितनी दूरी पर है। देखिए यहाँ से यहाँ तक वन यूनिट, फिर ये टू यूनिट और ये थ्री यूनिट्स, थ्री यूनिट्स की दूरी पर है। तो यहाँ लाइन ऑफ सिमेट्री के दूसरी तरफ भी हम थ्री यूनिट्स की दूरी पर पॉइंट ले लेंगे। तो देखिए यहाँ से यहाँ तक वन यूनिट, ये टू यूनिट्स और ये थ्री यूनिट्स, यहाँ थ्री यूनिट्स हो रहा है, ठीक है। इसी पॉइंट की सीध में लेना है, तो थ्री यूनिट्स की दूरी पर हमने यहाँ निशान लगा लिया। अब इस पॉइंट को इस पॉइंट से मिला लीजिए।
तो देखिए इस पॉइंट को इस पॉइंट से हमने मिला दिया, तो ऐसी सेम लाइन जो है लाइन ऑफ सिमेट्री के यहाँ दूसरी तरफ ये ड्रॉ हो चुकी है। अब इस पॉइंट को इस पॉइंट से मिला लेंगे तो ये वाली लाइन जो है उस तरफ ड्रॉ हो जाएगी। तो अब इस पॉइंट को इस पॉइंट से मिला लीजिए। तो देखिए ऐसे स्केल रख के इस पॉइंट को हम इस पॉइंट से मिला देंगे। तो देखिए इस पॉइंट को हमने इस पॉइंट से मिला दिया, तो ऐसी सेम लाइन जो है लाइन ऑफ सिमेट्री के दूसरी तरफ ये ड्रॉ हो चुकी है। तो देखिए ये फिगर कंप्लीट हो गया है। ये लाइन ऑफ सिमेट्री है। ये इस कंप्लीट फिगर को इन टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करिए। अगर इन दोनों पार्ट्स को एक दूसरे के ऊपर रखेंगे तो दोनों एक दूसरे को पूरी पूरी तरह से ढक लेंगे। अब एफ पार्ट देखिए, एफ पार्ट में ये फिगर दिया गया है, अब इसे कंप्लीट करना है। तो देखिए लाइन ऑफ सिमेट्री है, लाइन ऑफ सिमेट्री की दूसरी तरफ जो ये फिगर बन रहा है सेम ऐसा ही फिगर जो है हमें लाइन ऑफ सिमेट्री के इस तरफ बनाना है। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पर देखिए स्क्वायर पेपर पर ये एक छोटा सा स्क्वायर बन रहा है, ठीक है, देख रहे हैं आप ये छोटा सा स्क्वायर बन रहा है और ये जो लाइन है इस स्क्वायर का हाफ ली गई है, ठीक है, इस स्क्वायर की आधी जो है ये लाइन ली गई है। तो अब इस स्क्वायर के ठीक सामने देखिए ये स्क्वायर बन रहा है, तो हम इस स्क्वायर की भी हाफ लाइन ले लेंगे। तो देखिए इस छोटे से स्क्वायर की हमने ये हाफ लाइन ले ली, ठीक है। अब इस पॉइंट को इस पॉइंट से मिला लीजिए और इस पॉइंट को इस पॉइंट से मिला लीजिए। तो देखिए जो ये वाला पोर्शन है उसे तो हम यहाँ लाइन ऑफ सिमेट्री के इस तरफ ये बना चुके हैं, ठीक है। अब देखिए इस पॉइंट से कितनी यूनिट्स की दूरी पर ये लाइन ड्रॉ की गई है। देखिए यहाँ से यहाँ तक वन यूनिट और यहाँ से यहाँ तक टू यूनिट्स, टू यूनिट्स की दूरी पर ये लाइन ड्रॉ की गई है। तो हम यहाँ इस पॉइंट से लेफ़्ट की साइड जो है टू यूनिट्स की डिस्टेंस पर ये लाइन ड्रॉ कर लेंगे। तो देखिए यहाँ से यहाँ तक वन यूनिट, यहाँ से यहाँ तक टू यूनिट्स, यहाँ पर टू यूनिट्स हो रही है, ठीक है। तो यहाँ पर ये लाइन ड्रॉ कर लेंगे। तो देखिए यहाँ स्केल रखा और यहाँ से टू यूनिट्स की दूरी पर हमने ये लाइन ड्रॉ कर ली। तो देखिए ऐसी सेम लाइन जो है लाइन ऑफ सिमेट्री के इस तरफ ये ड्रॉ हो चुकी है। अब उसके बाद ये वाली लाइन देखिए ये इस पॉइंट से कितनी यूनिट्स की दूरी पर है। देखिए यहाँ से यहाँ तक वन यूनिट और यहाँ से यहाँ तक टू यूनिट्स, टू यूनिट्स की दूरी पर है। तो अब इस पॉइंट से यहाँ नीचे की तरफ जो है टू यूनिट्स की दूरी पर हम पॉइंट ले लेंगे। तो देखिए यहाँ से यहाँ तक वन यूनिट और यहाँ से यहाँ तक टू यूनिट्स, तो टू यूनिट्स की दूरी पर हमने पॉइंट ले लिया और इन दोनों पॉइंट्स को मिला लीजिए। तो देखिए इन दोनों पॉइंट्स को हमने मिला लिया, तो सेम ऐसी ही लाइन जो है लाइन ऑफ सिमेट्री के इस तरफ ड्रॉ हो चुकी है। अब देखिए अब इस पॉइंट पर आ जाइए। अब इस पॉइंट से देखिए ये लाइन कितनी यूनिट्स की डिस्टेंस पर है। देखिए यहाँ से यहाँ तक वन यूनिट, यहाँ से यहाँ तक टू यूनिट्स, टू यूनिट्स की डिस्टेंस पर है। तो अब यहाँ से नीचे की तरफ जो है टू यूनिट्स की दूरी पर हम एक पॉइंट ले लेंगे। देखिए यहाँ से यहाँ तक ये वन यूनिट और यहाँ से यहाँ तक ये टू यूनिट्स, टू यूनिट्स की डिस्टेंस पर हमने पॉइंट ले लिया। अब इन दोनों पॉइंट्स को मिला लीजिए।
तो देखिए इन दोनों पॉइंट्स को हमने मिला लिया तो सेम ये वाली लाइन जो है लाइन ऑफ सिमेट्री के इस तरफ ये ड्रॉ हो चुकी है। अब उसके बाद यहाँ से ये वाली लाइन देखिए, ये कितनी यूनिट्स की डिस्टेंस पर है, देखिए यहाँ से यहाँ वन यूनिट और यहाँ से यहाँ टू यूनिट्स, टू यूनिट्स की डिस्टेंस पर है। तो अब यहाँ से लेफ्ट साइड की तरफ जो है टू यूनिट्स की डिस्टेंस पर हम ये लाइन ड्रॉ करेंगे। तो देखिए यहाँ से यहाँ तक वन यूनिट और यहाँ से यहाँ तक ये टू यूनिट्स, यहाँ टू यूनिट्स की डिस्टेंस बन रही है। तो यहाँ से यहाँ तक इस पॉइंट को हम मिला लेंगे। तो देखिए इन दोनों पॉइंट्स को हमने ज्वाइन कर लिया तो ये लाइन यहाँ पर ड्रॉ हो गई है। अब देखिए ये वाली लाइन रह रही है, ठीक है। अब सेम ऐसी लाइन हमें लाइन ऑफ सिमेट्री किस तरफ ड्रॉ करनी है तो कैसे ड्रॉ होगी, अगर हम इन दोनों पॉइंट्स को ज्वाइन कर दें। तो देखिए हमने इन दोनों पॉइंट्स को मिला दिया तो सेम यही लाइन जो है लाइन ऑफ सिमेट्री के इस तरफ ड्रॉ हो चुकी है। तो देखिए अब ये फिगर कंप्लीट हो चुका है और ये लाइन ऑफ सिमेट्री है। तो देखिए जब हम इन दोनों पार्ट्स को एक दूसरे के ऊपर रखेंगे तो ये दोनों एक दूसरे को पूरी पूरी तरह से ढक लेंगे। तो आज इस वीडियो में हमने क्वेश्चन नंबर फोर सोल्व करा। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो please like, share and subscribe. Thank you.